गाईज आपने फहुत सारे जंगली जानवरों के वीडियो देखेंगें लेकिन नील गाय के वीडियो के बारे में यह नील गाय एक ऐसा जंगली जानवरे जो कभी भी एक दूसरे की हेल्प नहीं करते कि दोस्तो कभी भी आप देख लेना किसी भी निल गाये के वह एक जुंड हो चाहिए के वीडियो को ये किसी भी खत्रे में अपने आपको बचाने की कोशिच करते हैं अब यहां इस वीडियो मां आप देखोये एक निल गाये के अस-पास इतने सारे डॉक हैं दूसरे कोई नीलगाय नी आराे तेखो आप पीछे के साइड दिखे का एक दूसरा खड़ा हुआ यहां से देख रहा है अगर मैं जुसरी साइड ले केमरा गुआ हूं यहां है से तो आप देखो कोह नहीं कितनी नील घाअ यह देखो सादे सादे खड़े खड़े उदर देख रहे हैं लेकिन कोई भी उस नीलगाय को बचाने नहीं आ रहा दोस्तो इस जानवर की सबसे बड़ी कमजोरी है ये कहते हैं नहीं कि बहुत खतरनाक जानवर है बस ये अक्यला ही खतरनाक है तो है बाकी ये एक दूसरे की बिल्कुल भी हेल्प नहीं करते है ये सचा ही है अब मैं आपको एक इतना बड़ा नीलगाय दिखाने जा रहा हूँ जो भी इसके पास दूर से खड़ा खड़ा इसको टक टकी लगाय देखा हुआ है देख रहा है अगर वो महाँ चला जाए तो इस सारे डॉक्स को योई शींग से उठा कर फैंक दे लेकिन उसकी भी हिम्मत नहीं पटी दोस्तों ये देखो ये देखो इसकी भी हिम्मत नहीं क्योंकि ये इतने डर्टोंग जानवर होता है इतना डर्ता है हलांकि कई बार इन्होंने कुटे को भी मार दिया इंसान को भी मार दिया लेकिन वो अकेला ही जो करता है जो करता है दूसरा कोई यानि ये ग्रूप में बिलकुल भी इनकी ताकत नहीं ये सिर्फ संग्ठन में रहते हैं बचाओ के लिए लेकिन किसी का सामना करने के लिए नील गाया कभी भी संक्टन नहीं रहे था दोस्तों यह तो इस नील गाया का एक समदलो आज अच्छे दिन थे इसका नसीब अच्छा था यह डोग धिरे दिरे इसको छोड़के दूर जाना सुरू करते हैं चले जाते हैं कि कुछ एक तो अभी भी दो तो अभी भी टक टकी लगाया हैं क्योंकि इंजर्ड है इसकी पैर में चोट लगी हुई है अब बहुत सारे भाई हो सकता है बोल दें कि भाई इसको बचाओ यार मैं तो बहुत दूर से वीडियो बना रहा हूँ चलो एक दूसरे बड़े नील भी है तो गुरूप में एक दूसरे की रक्षा भी करता है लेकिन नील गाय नील गाय दोस्तों बिलकुल भी एक दूसरे की रक्षा नहीं करता यह अकिला ही लड़ता है या मर जाए